सबसे पहले अंक तालिका। अड़सठ सीटों वाली हिमाचल विधानसभा में बहुमत का आंकड़ा है 35 का। वोटिंग हुई थी 12 नवंबर को और आज आए नतीजों के मुताबिक यहाँ पर कांग्रेस को मिली उनतालीस सीटें, भारतीय जनता पार्टी को मिली 26 सीटें, अन्य के खाते में तीन सीटें। कांग्रेस के पास बहुमत से चार सीटें ज्यादा हैं, वो सरकार बनाएगी, लेकिन वो जरूर चाहेगी कि जो तीन अन्य हैं वो भी उससे आ मिले ताकि उसे एक मार्जिन ऑफ एरर भी मिल जाए। हिंदी में कहें तो बहुमत को मजबूती मिल जाए। ये सामान्य समझ भी है और himachal pradesh के चुनावी इतिहास से मिली सीख भी। कौन सी सीख? जो मिली थी साल उन्नीस सौ अंठानवे में। क्या हुआ था तब? तब लगभग बराबर का आंकड़ा रहा था और बीजेपी के एक विधायक की तो नतीजे आने के कुछ ही समय बाद मृत्यु भी हो गई थी। ऐसे में निर्दलीय का समर्थन बहुत महत्वपूर्ण था। ये निर्दलीय भाजपा के एक बागी थे जिनका नाम था रमेश धवाला, जो ज्वालाजी की सीट से चुनाव लड़े और जीते थे और इन्हें पहले अपने मोर्चे में कर लिया था वीरभद्र सिंह ने और उसी के दम पर उन्होंने शपथ भी ग्रहण कर ली थी। लेकिन बाद में रमेश धवाला बीजेपी के खेमे में लौटे और पंडित सुखराम ने भी तब तक स्पष्ट कर दिया कि वो भाजपा के साथ जाएंगे। तो एक निर्दलीय मुख्यमंत्री को बदलवा रहा था। जलवा ऐसा था रमेश धवाला के कि उनको मुख्यमंत्री के आवास में टिकाया गया था कैबिनेट मंत्री की शपथ के बाद। इसलिए जब भी हिमाचल का जिक्र आता है निर्दलियों का रोल महत्वपूर्ण हो जाता है। एक और व्यक्ति थे कांग्रेस के गुलाब सिंह, जिन्हें भारतीय जनता पार्टी ने अपना सपोर्ट देकर स्पीकर बनवा दिया था ताकि कांग्रेस की टैली से एक विधायक कम हो जाए। तो इस तरीके के कई किस्से हैं जो हम आपको नेता नगरी में सुनाते रहे, आगे भी सुनाते रहेंगे। पर ये इतिहास की बातें हैं। वर्तमान क्या है? दो हज़ार बाईस में तीन अन्य हैं, उनके बिना भी कांग्रेस को समर्थन मिल चुका है, बहुमत मिल चुका है। पर ये तीन अन्य कौन है? हमीरपुर से आशीष शर्मा, जिन्होंने कांग्रेस के पुष्पिंदर वर्मा को बारह हजार आठ सौ नवासी मतों से हराया। ध्यान दें, ये अनुराग ठाकुर का गृह नगर है। दूसरा नालागढ़ से के एल ठाकुर, इन्होंने कांग्रेस के हरदीप सिंह बाबा को तेरह हजार दो सौ चौंसठ मतों से हराया। और तीसरा डेहरा से होशियार सिंह, जिन्होंने कांग्रेस के डॉक्टर राजेश शर्मा को तीन हजार आठ सौ सतहत्तर वोटों से हराया। ये तीनों अन्य कांग्रेस प्रत्याशियों से ही जीते हैं, लेकिन कांग्रेस खुशी-खुशी इन्हें अपने कुनबे में स्वीकार कर लेगी। एक और नेताजी थे जो अन्य होकर खास होना चाहते थे, या कहें एक फोन कॉल के बाद हो गए थे, फतेहपुर सीट से लड़ रहे कृपाल सिंह परमार। उनकी बात भी करेंगे, लेकिन कुछ देर बाद। पहले कुछ बड़े चेहरों की चर्चा कर लेते हैं himachal pradesh में। कांग्रेस को दो हज़ार सत्रह में इकतालीस दशमलव छह आठ फीसदी मत मिले थे और सीटें मिली थी इक्कीस। इस बार पार्टी को तैंतालीस दशमलव नौ फीसदी वोट मिले और सीटें बढ़ गई अट्ठारह। दिलचस्प यह कि भाजपा को इस बार कांग्रेस से सिर्फ जीरो दशमलव नौ फीसदी कम वोट मिले, लेकिन सीटों में अंतर है तेरह का। ये कैसे हुआ? हमने पूछा हिमाचल दस्तक के संपादक हेमंत कुमार से।
इसमें जो सबसे बड़ा जो फैक्टर मेरे मेरे हिसाब से रहा है वो रहा है बीजेपी का एक ऑर्गेनाइजेशनल लेवल पे एक फेलियर रहा है himachal pradesh में।
कि दोनों जगह सरकार अपनी होने के बावजूद भी, राष्ट्रीय अध्यक्ष यहाँ होने के बावजूद भी आपके 20-21 बागी खड़े थे। और मैं अभी देख रहा था कि 10-12 सीटें तो बीजेपी ने हारी ही बगावत के कारण, जिसमें कि अगर बागियों का हम शामिल कर लें जो जिससे बीजेपी को नुकसान हुआ है, तो एक तो वो है। और इसमें जो टिकट का बंटवारा रहा, आखिरी तक ले गई बीजेपी टिकट की घोषणा कि किसको देना है किसको नहीं देना है। चार पांच कंस्टिट्यूंसीज में इन्होंने एकदम से अचानक ही प्रत्याशी बदल दिए या उनके हलके बदल दिए वहां पे सारा। तो ये अदला बदली जो भी हुआ है इसमें बीजेपी को नुकसान ही नुकसान हुआ है। तो बीजेपी का ऐसा वोट बैंक, आप आप ये नहीं कर सकते कि हैवी पोलिंग हुई थी, रिकॉर्ड मतदान इस बारी हुआ है पचहत्तर छिहत्तर परसेंट के करीब, तो वो आ, हम ये कहें कि वो सरकार के अगेंस्ट जाता है या उस तरह का ये होता है। आ, इसमें बीजेपी का कोई भी कमी उस तरह की वोट शेयर में नहीं हुई जो आप आप बता भी रहे हैं, बहुत ज्यादा नहीं हुआ है, अंतर नहीं है बहुत सारा। लेकिन जो बीजेपी पिछड़ गई वो बगावत और जो खराब टिकट आवंटन की वजह से, मेरे मुझे ऐसा मानना अंदर क्या क्या होती है चीजें कि बहुत सारी चीजें दिल्ली के हिसाब से डिसाइड हुई है और कुछ बड़े नेता हैं उन्होंने भी चलो दो लोग चार लोग ये इनको भी टिकट दो, इनको भी टिकट दे देना चाहिए, इनको भी टिकट दे देना चाहिए।
हम्म।
क्योंकि मैं मैं देख रहा था कि इन्होंने कहा कि हम एक दो तीन चार पांच सर्वे बीजेपी कर रही है और उसके बाद जो अमृत निकलेगा भाई साहब वो तो कमाल का होगा। लेकिन जब वो निकला तो उसमें कुछ ऐसे चौंकाने वाली बड़ी बातें नहीं दिखी जिसको कि हम कह सकते कि यार ये कमाल कर दिया बीजेपी ने इस बारी तो। तो और उसमें दिखा कि कुछ एक टिकटें शायद ऐसी हुई है बीच में जो हमें लगता है कि व्यक्ति विशेष के हिसाब से दे दी गई होगी। तो ये नुकसान निश्चित तौर पे यहाँ भी पार्टी में हुआ है कि बहुत टिकट्स काटी गई और बहुत ऐसे लोगों को टिकट भी जबरदस्ती दी गई। मतलब आपने कहा कि हमने एडजस्ट करना है, अब मैं एग्जांपल में जाऊंगा तो आपने कहा कि एक दो मिनट की बात है, तो मैं उसके एग्जांपल भी दे सकता हूं कि ऐसे टिकट, मान लो एक ही एग्जांपल हम मान लें कि शिमला से कई बार जीते हैं वहां Suresh Bhardwaj जो मिनिस्टर भी रहे हैं और प्रदेश अध्यक्ष भी रहे हैं। अब उनकी टिकट एकदम से आपने बदल दी और कसुम्पटी साथ लगते हल्के में आ, उनको उनको टिकट दे दिया। आपने शिमला को भी प्रॉब्लम में डाल दिया, आपने कसुम्पटी को तो डाला ही डाला प्रॉब्लम में, और आप दोनों हार गए। तो मतलब इस, इस तरह अब चूंकि आपने आ, वो फिट नहीं बैठे थे शिमला को, जो शिमला में फिट नहीं बैठे तो कसुम्पटी में कैसे फिट बैठ जाएंगे? तो इसका कोई गणित हमें तो समझ नहीं आया। वो खाली ये रहा भाई वो पुराने आदमी है, बीजेपी के सीनियर नेता है, उनको कहीं ना कहीं एडजस्ट करना है आपने, तो that's why हमने टिकट उनको दे दिया। ऐसे ही तीन चार पांच और भी कंस्टिट्यूंसी पे हुआ है। तो आ, मुझे लगता है कि इसमें कहीं ना कहीं आ, आ, कुछ इस तरह की, मैं सीधे सीधे गुटबाजी वाली बात नहीं है इसमें, बट सबको खुश जैसा रखने की कोशिश हुई है कहीं ना कहीं।
हेमंत जिस बगावत की बात कर रहे थे, अगर उसके निशाने पर हम देखें तो फील्ड की रिपोर्टिंग में भी हमें वो चीज़ नज़र आती है। जिन नेताओं के टिकट काटे गए उनके साथ CM जयराम ठाकुर और बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने कई बार बैठक करने की कोशिश की, पर 18 सीटों पर बागियों ने पर्चा वापस नहीं लिया। ऐसी बानगी रही जहां बागियों ने उम्मीदवारी जब वापस नहीं ली तो बीजेपी के लिए मुसीबत हुई। मसलन कांगड़ा की फतेहपुर सीट से बागी कृपाल परमार की बात करें, जिनका प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ फ़ोन कॉल का ऑडियो खूब वायरल हुआ था। इसके बाद चर्चा होने लगी कि बीजेपी वहां मुश्किल में है, बीजेपी सीट पर हार भी गई। इसी तरह सोलन की नालागढ़ से केएल ठाकुर बागी हो गए। बीजेपी ने बीजेपी ने कांग्रेस विधायक लखविंदर राणा को टिकट दे दिया था, लेकिन बागी हुए केएल ठाकुर निर्दलीय जीत गए। परमार को प्रधानमंत्री के कॉल पर हमने अलग से सवाल रखा था, विशेषज्ञों ने इस पर क्या कहा सुनिए।
प्रधानमंत्री खुद कूद गए, एक मैसेज ये है कि प्रधानमंत्री, वो भी नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री खुद कूद गए बागियों को बैठाने के लिए, नाथने के लिए। एक एंगल तो इसका ये है, लेकिन इसका दूसरा एंगल है जो मुझे लगता है कि हमें समझना चाहिए कि himachal pradesh में उनका वो प्रभारी रहे और नरेंद्र मोदी को नरेंद्र मोदी बनाने के पीछे हिमाचल का भी बड़ा रोल रहा है कि उनकी एक पहली स्टेट थी जहां पे उन्होंने अपने अपना जो सियासी कौशल दिखाते हुए बीजेपी की सरकार बनाई थी प्रेम कुमार धूमल उन्नीस सौ अठानवे में, तब वो यहाँ के प्रभारी हुआ करते थे। और उस दौरान जो ये कृपाल परमार जिनको उन्होंने फोन किया था, उनके बेहद ही करीबी लोगों में से है, जिनका कि अभी भी आ, मैं कहूं कि पिछले टेन्योर तक मेरे लास्ट टाइम जब बात हुई थी, विदाउट अपॉइंटमेंट ये जाते हैं मिलने भी प्रधानमंत्री से दिल्ली में, ठीक है। लेकिन कृपाल परमार, अच्छा, चूंकि मोदी जी से इस तरह का इनका बड़े करीबी है तो इनको राज्यसभा में भेज दिया गया। कभी चुनावी जीत में, चुनावी जो चुनने वाली पॉलिटिक्स है उसमें कोई बड़ा नाम था कृपाल परमार का, तो ऐसा ऐसा ऐसी बात नहीं है, ठीक है। पिछली बार पहले उनको टिकट दिया और हार गए थे विधानसभा वहां से, उसी उस फतेहपुर से उस तरह से। अब अगर वो उस पर्सनल कनेक्ट के हिसाब से, ऐसा नहीं कि मोदी जी ने यहाँ पे बहुत सारे नेताओं को फोन किया, उनको ऑलमोस्ट हर कंस्टिट्यूएंसी में जानते हैं कि लंबे टाइम तक प्रभारी रहे संगठन के हिसाब से, राइट। तो उन्होंने वो बेहद पर्सनल, और मैं बता रहा हूं आपको कि बिना अपॉइंटमेंट के मिलने वाले बीजेपी के नेताओं में से हैं जो कि प्रधानमंत्री से मिलते हैं जाके। तो अगर वो पर्सनल एक निहायत ही निजी हिसाब से उन्होंने फोन किया तो उसको हम इस हिसाब से, मेरे हिसाब से हमें देखना चाहिए।
भाजपा की हार पर अब बहुत बातें हो गई, सुनिए विजेता कांग्रेस ने कैसा चुनाव लड़ा और जीता।
आ, निश्चित तौर पे ये पहला इलेक्शन ऐसा है जिसको कि कोई एक आदमी लीड नहीं कर रहा था, ठीक है। जितना जब से मैं पॉलिटिक्स देख रहा हूं या कवर कर रहे हैं हम लोग सारे, ये पहला इलेक्शन है जिसको कोई एक आदमी लीड नहीं कर रहा था कि हाँ जी ये है और यही नेता है, यही नेतृत्व है, उस तरह का। बावजूद इसके इतना स्मूथ तरीके से बीजेपी कांग्रेस पार्टी ने इस इलेक्शन कैंपेन को पूरा किया कि कहीं से भी कोई बड़े विरोध के स्वर नहीं आए। तीन चार इनकी बगावत हुई है कुल कुल मिला के, और, और वो वाकई स्ट्रॉन्ग बागी थे। लेकिन आप आप देखिए कि इसके बावजूद भी इनके कोई बड़ा नेता नहीं होने के बावजूद भी कोई प्रादेशिक जो हमेशा से रहा है कि वीरभद्र सिंह ही देखते रहे, हम तो भी उन्हीं के उसमें रहे, कहीं पे कुछ नहीं हुआ, बड़ा स्मूथ, बड़े बड़े प्यार से चुनाव कैंपेन हुआ और उसका फायदा हुआ कांग्रेस पार्टी। मतलब मेरा एक तो सबसे बड़ी बात ये कि बगावत रोकी, बगावत नहीं होने दी गई बहुत बहुत ज्यादा पार्टी में। दूसरा, किसी को सिंगल आदमी को आगे नहीं किया गया कि ये है और इसी के हिसाब से चीजें होगी, उस तरह से होगी सारी। तो उसमें हम ये कहें कि किस नेता को फायदा होगा, अभी इसमें कुछ भी नहीं है ऐसा, और होगा भी नहीं। मुझे लगता है कि इस बारी आ, सीधा पहले यहाँ ऐसे नेता रहा करते जिनके पीछे 25-30 कांग्रेस के विधायक खड़े हो जाते थे, फिर वो बार्गेनिंग चलती थी, बड़ी कुछ चीजें होती थी, आ, आ, उनको वहां पे परेड करवाई जाती थी किसके साथ कितने विधायक है कितने नहीं है। इस बार ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई तीन चार नेता जिनके भी नाम आगे आ रहे हैं, ऐसा कोई नहीं है कि जो, जो कि बीस बीस पच्चीस कांग्रेसियों को अपने साथ ले जाएगा और खड़ा हो जाएगा लाइन में। मुझे नहीं लगता कि ऐसा होगा।
इसीलिए कहा जा रहा है कि इस बार कांग्रेस ने सूबे में चुनाव तो जीत लिया, लेकिन मुख्यमंत्री किसे बनाएगी ये अभी तय करना उसके लिए एक मुश्किल घड़ी होगी। ढेर सारे नाम तैर रहे हैं। सुखविंदर सुक्खू पूर्व अध्यक्ष, मुकेश अग्निहोत्री विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष, पार्टी अध्यक्ष प्रतिभा सिंह जो मंडी सांसद हैं। तो कैसे तय होगा कि कुर्सी किसे मिले, ये देखना दिलचस्प होगा, क्योंकि कई और दावेदार भी हैं। अब आपको उन बड़े मुकाबलों के बारे में बता देते हैं जिन पर सबकी नजर रही। हमीरपुर और नालागढ़ के बारे में तो हम आपको पहले ही सूचित कर चुके हैं। आगे और कौन सी सीटें हैं? भाजपा के उम्मीदवार और मौजूदा मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर, उन्होंने एक बार फिर सिराज सीट पर चुनाव जीत लिया है और एक ही सीट से लगातार वो छह बार चुनाव जीतने का रिकॉर्ड भी बना चुके हैं। उन्होंने कांग्रेस के चेतराम ठाकुर को अड़तीस हजार से ज्यादा वोटों से हराया। himachal pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह के बेटे विक्रमादित्य ने शिमला ग्रामीण से बीजेपी प्रत्याशी रवि मेहता को तेरह हजार आठ सौ साठ वोटों से हराया। हरोली की सीट पर बात करें तो कांग्रेस के जो नेता हैं मुकेश अग्निहोत्री, उन्होंने बीजेपी के राम कुमार को नौ हजार से ज्यादा वोटों से हराया है। अब अपने हिस्से का आपको अनुभव बताते हैं। ओल्ड पेंशन स्कीम कांग्रेस के पक्ष में सबसे बड़ा फैक्टर। देश के किसी भी राज्य की तुलना में himachal pradesh में सरकारी कर्मचारियों की संख्या सबसे ज्यादा है और उनके लिए ये भरोसा बहुत आश्वस्तकारी था कि कोई ऐसी सरकार आएगी जो पुरानी पेंशन स्कीम को बहाल कर देगी ताकि उन्हें रिटायरमेंट के बाद अपने हिस्से की आर्थिक सुरक्षा मिल सके। ये मुद्दा नंबर एक था। मुद्दा नंबर दो, जो विशेषज्ञों ने भी कहा कि बीजेपी अपने घर को दुरुस्त नहीं रख पाई, इसीलिए वोट परसेंटेज में सिर्फ जीरो दशमलव नौ का फर्क है, लेकिन सीटों में इतना फर्क है क्योंकि जो बीजेपी के हिस्से का और वोट था वो विभाजित हो गया। कांग्रेस ने अपना वोट बढ़ाया, बीजेपी के हिस्से का जो वोट है वो और कोष्ठकों में गया, इसकी वजह से सीटों पर बड़ा मार्जिन रहा। हालांकि आप देखें कई सीटें थी जहां पर करीबी अंतर रहा। तीसरा, कांग्रेस पार्टी बहुत सफलता से इसको लोकलाइज्ड रखने में सफल रही, चाहे वो सेब उत्पादकों का मुद्दा हो, चाहे वो छात्रों के लिए भर्ती का मुद्दा हो। वहीं भारतीय जनता पार्टी नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता और राष्ट्रीय मुद्दों के भरोसे रही। उनकी होर्डिंग में 370 से लेकर महाकाल कॉरिडोर तक के मुद्दे थे जो क्लियरली himachal pradesh में विधानसभा के चुनाव में उतने प्रभावी नजर नहीं आए। और बीजेपी को एक ये फैक्टर भी उसके लिए प्रभावी रहा कि आम आदमी पार्टी ने, जैसे कांग्रेस ने गुजरात में लगभग ब्लैंक फील्ड छोड़ दी थी, वैसे ही आम आदमी पार्टी ने यहाँ चुनाव लड़ा ही नहीं, इसलिए जो भाजपा विरोधी मत हैं उनका बंटवारा नहीं हुआ। आपके ज्ञान की गहराई नापने के लिए आ गई है The Lallantop क्विज। मौके पर दो जवाब और मौके पर ही पाओ इनाम। सोमवार से शुक्रवार रात 9 बजे सिर्फ The Lallantop ऐप पर। याद रखो कक्का की बात जो कही गई है नॉलेज पर, हाल लगाओ हाल फायदा, दे लगाओ का फायदा। तो फटाक से डाउनलोड करो The Lallantop ऐप और आ जाओ 9 बजे क्विज खेलने के लिए हमारे साथ।